Force India F1 India की पहली और one and only Formula One team, जिसने पहली बार F1 car को इंडियन फ्लैग के साथ F1 grid पे उतारा। ये टीम अक्टूबर 2007 में बनी, जब डच बिजनेसमैन माइकल मोल और विजय माल्या ने स्पाइकर F1 team को 88 मिलियन यूरोज में खरीदा। 2009 में जैन कार्लो फिसिकेला ने बेल्जियन जीपी में इस टीम के लिए पहला पोडियम फिनिश किया। 2011 में सहारा इंडिया ग्रुप ने इस टीम के 42.5 परसेंट स्टेक्स खरीद लिए और उसके बाद टीम का नाम रखा गया सहारा फोर्स इंडिया। ये टीम 2016 और 17 में कंस्ट्रक्टर्स चैंपियनशिप में फोर्थ पोजीशन पे थी, लेकिन 2018 में विजय माल्या फ्रॉड के केस में पकड़े गए और उनको 1.1 बिलियन डॉलर्स का डेट इंडियन बैंक्स को देना था, जिससे इस टीम पर कर्ज और ज्यादा बढ़ता गया। फिर फाइनली 2018 में Canadian businessman Lawrence Stroll, father of Lance Stroll, उन्होंने इस टीम को खरीद लिया और टीम का नाम रखा रेसिंग पॉइंट यूके, जिसे हम आज एस्टन मार्टिन के नाम से जानते हैं। ये टीम करीब साढ़े दस साल तक F1 में रही और 203 रेसेज स्टार्ट करी और छह रेसेज में पोडियम फिनिश भी किए और इनमें से पांच फिनिश किए थे चेको पेरेज ने। तो कुछ इस तरह से स्टार्ट और एंड हुआ Indian F1 team Force India F1 का। सैडली आज इंडिया में ना कोई F1 race होती है, ना कोई इंडियन टीम F1 में है। क्या आप फार्मूला वन को इंडिया में वापस देखना चाहोगे? कमेंट करके जरूर बताना।